हेलो अब डिवान, कैसे हो आप सब, I hope गाई सब बहुत अच्छे से होंगे और मैं भी एकदम बढ़िया हूँ, तो अभी हमारा ब्रेकफास बगारा हो गया है, और हम मम्मी और मैं बैठे हुएं, हम कर दें काम, देखो क्या काम करते हैं, यह देखो, यहाँ पे भी, पूजा के लिए बना रहे हैं, दिया, बत्ती, रूइं की बना रहे हैं, जो फिर घी जला कैसे पूजा करते हैं तब क्योंकि बहुत बड़ी बड़ी हैं, मैं पहले दिखाती हूँ आपको, ऐसे नॉर्मली पैकेट में ऐसे आई हैं, बहुत बड़ी बड़ी हैं, हमारी बम्मी ने की सारी बना दे, बम्मी को मैंने सुभा सुभा काम पर लेगा, बस फिर देखते हैं, आज रात को बारिश हुई थी, और आज कोसम खराब से ये बादली हैं, जब हम बाहर जाएंगे, जब हम आपको दिखाएंगे, जलो अभी हम कर लेते हैं, जलोदी जलोदी अपना काम, गाइज मैं अभी आई हूँ, अपड़ेवगरद होए, अनहा के, और बाहर थोड़ी सी धूप आई थी, फिर से बादली हो गए, जैसे मैं आई मैं आप लोगों को दिखाती हूँ, आज कैसा मौसम है, और यू भी दिखा देती हूँ, बहुत अच्छा, ऐसे हैं, इसके बाद शुटा सा मंकी भी है, बेबी मंकी, बहुत क्यूट है वो, हावा भी चली है, और बादल ऐसे हैं, क्या पता मौसम का, रात को भी हूई है, बारिश कभी भी लग सकती है, अच्छा मौसमे पर आज, कितना प्यारा फूल है, ये भी है, छोटे-छोटे फूल, क्यूट-क्यूट से, मैं और मम्मी घूम रहे हैं, हाँ, अब दिखा, हाँ, हम दोरनो आगे बहर, क्योंके अब धूब आगी थोड़ी सी नहीं, आ रही है, थोड़ी-थोड़ी है, अंदर बैठके, मैं दोरनो बोर हो रहे हैं, मैंने बलाई, चलो मैं बहर चलते हैं, तो कहाँ खूमने जाएंगे, मौसमना ना, हाँ, थंदी-थंदी हावा में मैं हावा चली है, ठंदी-ठंदी, मम्मी बोलेंगे कहीं जानी है हम घुमने, मुझे गाड़ी चलान मी आती रहे हैं, तो ममी चलते है, हम रहा हम से, कोई नहीं, जाएंगे साम को खूमने, ठीक, चलेंगे, अब यहम देख रहे हैं कि यहां पर क्या क्या है, पुदीना है, मुम्मी बता रहे हैं, यह भी है, वो भी है, बहुत से जड़ी बूटिया मी है न मम्मी, आती जुपता भी ने उखती है, बस हम ऐसे घूम रहे हैं, धूप तेज लग रहे हैं बीच बीच में, आपको अच्छा लग रहा है यहां पर, बहुत अच्छा, खुश है मम्मी, मोट हो जाओ मिरे जैसे, मोट ही हैं, जलो गूम लेते हैं भी हम होना, गाइस तो हम होगे हैं रड़ी मैं और मम्मी, आज हम दोनों ने एक जैसे सूट पैनने हैं, न थोड़े-फोडे तो हैं मैच, ट्वीनिंग की हैं न मम्मी के साथ, अभी हम रड़ी हैं, शाम हो गी है अभी देखते हैं, शायद हम मंदिर जाएंगे, क्योंकि आरती का टाइम भी होता है, तो हमने बोला है माही को, अब क्या पता, वो आएंगे, तो हम तो रेडी हैं, है न मम्मी, आज आएंगे तो हम चल पड़ेंगे, नहीं आएंगे तो, देखते हैं, वैसे तो आना चाहिए आए आएंगे हम राधी खैने मैं तो तुप कैसे लग रह समय जो मिश्कोलारो में हैं फिर हम जाएंगे जाहलागी मज़ए हम बहुत कम जाते हैं इस टाइम पर आज मम्मी के साथ जाएंगे आरती हम आरती पर जाएंगे। पहुँच ही जाएंगे जाएंगे तक हो? सबसाथ हो अभी बहुँच जाएंगे लेखते हैं बहुत अच्छे हैं मैं आपके गवर व्यू दिखा देखती हूं ठंड़ हवा चली है अर यह है मम्मी इंतजार कर दें माही का और बहुत अच्छी हवा है ममी देख रहें व्यू एंजॉक रहे है Svaty, अच्छी क्या बन रहा है? अच्छी बन रहा हैं जफ्राइ का प्ली मैं पीकिदी स्कष्टी ममी को पसंद देना प्ली यहां प्लीस दो प्लीस यहां प्लीस दिखी हो रहा है और यहां पर मैं चपातिया बनाओंगी यहां पर हमारे मतल होगे हैं यहां पर मतल क्योंकि गाइस हमें 10 वज गये हैं मंदिर से आते आते हैं बढ़ हमें बहुत बहुत अच्छे दर्शन हुए हैं मैं आज बहुत जब खुछ हूँ और पहली बार मैं आपके अटेंट किये मंद मैं बनाऊ घए हम मामी कैसे हपा कहतीत हैं मैँ मैं अच्छाए कि मैँ करें आभ हमका चीछ खा festa विक और माहिए आप ढ़ल हूं के काल्स हूं तो अभी हमने खाना वे झालिये कि सार्ट काम हो गया है और आज मुझे सच में बहुत अच्छा लगा है मैं खुश हूँ आज सब कुछ अच्छा हो गया ममी को भी अच्छा ही लगा होगा ममी बहुत खुश थे व्याम ममी के साथ पहां गए और आरती भी फिर्स टाइम ही देखिए असे थे तो हम जाते थे मंदिर तो हम गया है कि बहुत अच्छा रा सब शूच और हमने फिर एंड में ऐस्क्रीम भी खाई और उसके बाद आए खेम कर तब जाके पर हमने बहुत मज़ा किया मन नहीं कर रहा था ऐसे लगनी रहा था कि तना लेट हो गया और हमने शॉपिंग भी कर दिये थोड़ी बहुत वह आपको मैं कल दिखाऊंगी है अभी मैं बहार आए एक दम से क्यूंकि हैलिकॉप्टर की आवाज आई तो मिलकु लगा पता नहीं कितने निचे होंगे और मैं भागते उनको देखने आगी दिखके मुझे बहुत अच्छा लग रहा है मैं ऐसे करती थी जब मैं चंडी गड़ में थी त मैं आपको एक वार वीव दिखाँ एचिती हुँ दो दो हेलिकॉप्टर जारे हैं वाव माहीं अभी जारे हैं आफिस बाई माही और बारिश लगी हुई है पहले मैं तो गिली हो रही हुपर बहुत अच्छा मौसम रूख्या अच्छी खासी बारिश हो लहा है कि माहीं चले उस सर्थ बहुत अंधेरा है ऐसे हाँ हलकी हलकी बारिश ही गिर्दी मैं ऐसे आगी थी कि दिखाने की बारिश हो रही है मैं जाती हूं गाइस तो बाहर बहुला दा मौसम खराब है बारिश लगी हूए बाहर हो रही है बारिश तो अच्छा ठंड ठंड मौसम है ऐसे में चाय और पोकॉड़े तो बनते हैं और मैं और मुम्मी कर रहे हैं त्यारी पोकॉड़े बनाने की मैं दिखाती हूं आपको कि हम किस चीज क पोकॉड़े बना रहे हैं हम बना रहे हैं चने की डाल के पोकॉड़े बिगोने डाले थी हमने अभी हम दोनों कामी करें मैं दिखाती है मुम्मी क्या कर रहे हैं यहां पर मुम्मी बैटर अच्छे से बना रहे हैं इसका जो हमारा पता नहीं कैसा बना है हम करी रहे हैं और फिर दिखाते हैं आपको कि हमारे पकॉड़ी कैसे बने हैं आप हमने सारे मसाले अड़ कर लिये हैं तो कुछ ऐसा सा लग रहा है हमारा पकॉड़ों का समार और अभी मुम्मी करेंगे इनको लब डीफ प्राइड नहीं कर रहे हैं लास्ट टाइमने वैसे बनाए चाहिए हम वह जादा बैड़र है मेरे कहल से फिर उस में जादा ओयल हो जाता है आज मम्मी बना रहे हैं तो मेरे मुंहमे तो पानी आरहा है अभी से मैं जल्दी जल्दी चाहे बनाऊंगी फिर हम खाएंगे दो क्या करें बस करेंगे इस जाज़ा सई यह ना तिकि कि द॥ करें चैंने की दाल कि दिदिद्व Conference color बोल सते थोड़ा सा बच्चा और यहाँ है तने सारे बनने पर हमारी चैपा मम्मी ठक तो तो दे हैं दिए मम्मी ठाट उन्हाँ मजा रहा है मजा रहा है मम्मी को बढ़ी टिक्की बनाई है में निम बहुत अच्छी लगज तेस्ट भी कर ली कर ली मैनने तो और साथ-सा थमें अपर यह रहे है तेल कम लग़ रहा है और healthy भी कि खाने के जिए यह हमारी लास्टी की सबसे बड़ी इला बन दो मम्मी ने सच बोल ला यह तो चीला यह बन गया अच्छ है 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 लगा न खाएंगे हम स्नैक्स में हल दिखा रहे हैं ना बस अब हम खाएंगे हम चाय भी रड़ी है बहर इतनी सारी युमी युमी माहिं के दिखी हम रखेंगे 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 न वह रखेंगे बड़ी चीला कि लाएंगे तो हम हो गए फ्री और अभी बारिश भी रुख गी है बाहर लाइट चाव लगती हूँ और यहां पर रपनी चाय दिखाती हूं आपको पाटी करेंगी अभी यहां पर हो दी थी शाम की खाने की त्यारी कद्दू कट कर दी थी मैं फिर हम लगे स्नैक्स बनाने वह अभी हम खाएंगे और एक दूसरे को बताएंगी कैसी बनी चलो ममी करो स्टार्ट खाते हैं कैसे मैंने टेस्ट कर ली थी थोड़ी की अब आप लोगों को भी बता देती हैं अच्छे बहुत अच्छे हैवी भी नहीं लगेगी और अभी हम चलो अभी हम इंजॉय करते हैं फिर मिलेंगे आप लोगों के साथ थोड़ी दियाद में और गाइस तो अभी हम जा रहे हैं वाकर ने मैं अम्मी को थोड़ा सा गूमा लेती हूं ममी के साथ मैं भी घूम लूँगी क्योंकि अकेले मैं भी नहीं जाती हूं तो अभी हम चल पड़ें क्योंकि अभी अच्छे खा लिए तो वाकर नी भी जरूरी है और अभी मौसम सारी थीखिया ब्रनिया बारिअगा ना चलो वमम्यений जलते आं और गूमों आप देखो कैसा लगता है मम्य को वो और पुछलेंगे मम्य से अभी हम बस चलें झाली हंतं फ़श आल रहे हैं तब ममम्य कि ग ness कि बहुतτα 2 अध़ थंड थंड लगई है और देखोव गर्मी में भी थंड लगई है यहांड घर मी को मिल थंड लगई है और मैं ईचे बहुत संदर विव है तंडी ठंडी हावा और भी है लोग यहां पर आ रखे है शाम के टाइम ही कल जाते हैं बारिश वी तब करके है थोड़ी जादा हा ना बारिश पिजारा हुज आच तब है पर हम आगे हैं थोड़ा घूम लेगते हैं जो ने खाया है वह डाइस तो अब अंधिर होते जाएगे तब जादा लगेगी मम्मी को पॉद्दे बड़े अच्छे लग रहे हैं कटिंग हो रखे हैं के जादा पसंद है मम्मी को वैसे भी फूल पॉद्दे से गार्डनिंग कैस एक वर ब्यू देखो कितना प्यारा है थंडी थंडी हावा सामने बर अब अब कितना बड़ा घ्राउंड लहां है अब जल पड़े सोच रहें चलते लोगा है अब शोच रहे करें जाने मज़ा बहुत है न मामी बच्पन की आद्याग ताज होगी ना बच्पन में जूलते होगे ममी अब जूलने में जूलरे थे अज़हारे थोड़ा नहीं और मम्मी ने ली है फूल, दिखा फूल की, फूल तो नहीं है, ऐसे डेकोरेशन के लिए ना पॉद्दा, कटिंग करके बहुत ही हो जाएगा, और उस साइड देखो, कितनी दूर-दूर तक दिख रहा है यहां से, और यहां पे मम्मी, मम्मी, तने टाइम बाद मैंने तने देखी हैं, दूर-दूर तक बहुत प्यारा दिख रहा है, अभी मम्मी हमारे ली बना रहे हैं आज, मक्य की रोटी, आज सारा काम में मम्मी से करा रहे हूं, पर मम्मी ने बोला कि मैं बनाती हूं, वैसे मैं भी बनाए लेती हूं, थोड़ी बहुत, बट फिर मम्मी बना आज, और यहां पर हमारा कद्दू भी बनेंगे है, खट्टा मिठा कद्दू खाएंगे, और साथ में होगी मक्य की रोटी, देखो, ऐसे बनाती हैं रोटी, किस-किस को आती है मक्य की रोटी मना, कमेंड में बताना, बाह, बिल्कुल गोल रोटी बनाए मम्मी ने, इस टाइम तक मेरे तो टूट जाती मम्मी, वाजी वाजी वाज, यहां पर हमारी मक्य की रोटी बनेंगी है, में का में यह उता है, मम्मी आर्ट अच्छे से है, आर्ट अच्छे बनती है, इसी पे लगता है, पूरा जोर अच्छे से, अगर सॉफ्ट बनेगा ड़ो तो अच्छे रोटी बकेंगी, तो यहां पर हमारी रोटी, बॉलमस्ट पके लिए, दो रोटी यह है, बाकी बस पके लिए, गोल-गोल रोटी, है, वैसे चुल लिए की रोटी जादा टेस्टी होती है, बट अब हमारे पास चुला नहीं है, तो गया तो भी अच्छे बन जाती है, ना ममी, तेस्ट तो वैसे ही होता है उसमें तो फड़ी क्रंची हो जाती है वो हमारी रूटी फूल रही है साइड साइड से ना I hope guys आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लग होगा तो don't forget to like, share and subscribe my channel फिर मिलेंके तब तके लिए बाबाई